क्या आपके घर पैसा नहीं आता? जो आ रहा होता है वो भी रुक जाता है। तो घर के मेन दरवाजे पर कुमकुम से स्वास्तिक बनाएं और बासमती चावल की ढेरी पर एक सुपारी में कलावा बांध कर रख दें, पैसा आना शुरू हो जाएगा। बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की। क्या को आप या फिर आपका कोई खास दिल की बीमारी से परेशान है? दिल की बीमारी से बार बार दिक्कत आ रही है? पंचमुखी रुद्राक्ष को गले में धारण करें। इस बात का ध्यान रखें कि रुद्राक्ष जो रुद्राक्ष पहनने की लेंथ है वो आपके हार्ट तक पहुंचे, लेकिन हाँ, आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना है। इलाज में केयरलेसनेस बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। साथ में ही उपाय कीजिए। अब आज के तीसरे महा उपाय को जानने का वक्त आ गया है। ध्यान से सुनिए क्या है सवाल। क्या शनि की साढ़े साती से बहुत परेशान हैं? इसे दूर करने का उपाय भी जान लीजिए। अपने घर के मंदिर में एक डिबिया में सवा तीन रत्ती का नीलम सोमवार को रख दें और हाथ में एक सौ इक्कीस रुपए लेकर प्रार्थना करें। प्रार्थना करें कि ये शनिदेव आपके नाम के हैं। फिर शनिवार को इसमें सात अनाज रख दीजिए और झाड़ियां या चींटियों के बिल पर बिखेर दें और किसी जरूरतमंद को पैसे दान कर दें। शनिदेव से कष्ट निवारण की प्रार्थना करें। अब चौथे महा उपाय के लिए तैयार हो जाइए। सवाल ये है कि क्या आपकी किस्मत का ताला नहीं खुल रहा है? किसी दुकान में जाकर किसी भी शुक्रवार को कोई भी एक स्टील का ताला खरीद लाइए, लेकिन ताला खरीदते वक्त ना तो उसे ताले को आपको खोल के देखना है, ना ही दुकानदार को खोलने देना है। ताले को जांचने के लिए भी नहीं खोलना है। उसी तरह से डिब्बी में बंद का बंद ताला दुकान में खरीद लाएं। इस ताले को आप शुक्रवार की रात अपने सोने के कमरे में रख दें। शनिवार सुबह उठकर ताले को बिना खोले किसी मंदिर, गुरुद्वारे या किसी भी धार्मिक स्थान पर रख दें। जब भी कोई उस ताले को खोलेगा आपकी किस्मत का ताला खुल जाएगा। अब पांचवें महा उपाय के बारे में जान लेते हैं। क्या ऑफिस या कारोबार या फिर दुकान में धन वर्षा नहीं हो रही है? अपने घर, दुकान, फैक्ट्री, ऑफिस या शोरूम में एक फाउंटेन रखें या फिर एक आप छोटा सा एक्वेरियम रख सकते हैं जिसमें एक गोल्डन फिश और एक ब्लैक फिश हो, eight golden and one black ऐसे। इसे नॉर्थ या नॉर्थ ईस्ट की ओर रखें। अगर कोई मछली मर जाए उसे निकालकर नई मछली ला दें। थोड़ी मछलियां बड़ी होने लगे तो उन्हें तालाब में डाल दें।